भोजपुरी के स्टार और सिंगर dinesh lal yadav यानी निरहुआ को आज किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। भोजपुरी सिनेमा के कुछ सितारों की लोकप्रियता भी बॉलीवुड के सितारों की तरह ही है। उनकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वे जब भी कहीं जाते हैं तो उन्हें देखने के लिए भीड़ जुट जाती है। लेकिन निरहुआ की ज़िंदगी इतनी आसान नहीं थी। बता दें कि उनका बचपन काफ़ी आर्थिक तंगी में बीता था। उनके पिता के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो स्कूल जाने के लिए साइकिल खरीद सके। उनके पिता 3500 रुपये में अपने 7 लोगों के परिवार का पेट पालते थे। आज हम आपको बताएंगे कि एक्टर और सिंगर निरहुआ की ज़िंदगी कैसी रही है। निरहुआ के पिता चाहते थे कि वह पढ़ लिख कर नौकरी करे, लेकिन उनका मन कहीं और था। बचपन से ही निरहुआ को गाने का शौक था और वह भैंस की पीठ पर घंटों बैठकर गाया करते थे। निरहुआ अपने चचेरे भाई और मशहूर बिरहा गायक विजय लाल यादव से काफ़ी प्रभावित थे और इसलिए वह अपनी पढ़ाई ख़त्म कर बिरहा गाने लगे थे। 2001 में उनकी दो एल्बम बुढ़वा में दम्बा और मलाई खाए बुढ़वा रिलीज़ हुए थे, जिसके बाद उनकी ज़िंदगी बदल गई। 2003 में उनका एक और एल्बम निरहुआ सटल रहे आया और इस एल्बम की बदौलत निरहुआ सुपरहिट हुए। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक निरहुआ की शादी सिंगिंग और भोजपुरी फिल्मों में कदम रखने से पहले ही हो गई थी। उनकी शादी 2000 में ही हो गई थी। निरहुआ की पत्नी का नाम मंशा है और वो 2 बच्चों के पिता भी हैं। उनके बेटों का नाम आदित्य और अमित है और वह अपनी मां के साथ मुंबई में रहते हैं। बता दें कि उनकी पत्नी लाइमलाइट से काफ़ी दूर है। रिपोर्ट्स के अनुसार dinesh lal yadav के पास 60 से 70 लाख कीमत की रेंज रोवर, 30-40 लाख कीमत की फॉर्च्यूनर गाड़ी और पल्सर बाइक है। 75 लाख के सोने के आभूषण के साथ ही सोने और चांदी के सिक्के भी हैं। बता दें कि उनकी पत्नी के पास 6.5 लाख के आभूषण हैं। इसके अलावा गोरखपुर में 45 लाख का फ्लैट और मुंबई में 3 करोड़ की कीमत के 3 फ्लैट हैं। भोजपुरी के स्टार बनने के बाद वो एक फिल्म के 40 से 50 लाख रुपए बतौर फीस लेते हैं। तो ये थी निरहुआ की ज़िंदगी की कहानी कि उन्होंने कितनी मुश्किलों का सामना करके वो इस मुकाम तक आज पहुँचे हैं। तो आपकी क्या राय है इस बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बाकी और ख़बरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। next9 bhojpuriya से सुरभि की रिपोर्ट।
next9news bhojpuriya के Subscribe करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।